Hello friends, welcome to EduHub online classes. Friends, आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा कि आपका जो थर्ड ग्रेड का मेंस का एग्जाम हुआ है उसकी आंसर की के ऊपर, उसके साथ ही जो है आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है, पूरा एंड टू एंड आपसे डिस्कस करूंगा। आपके जैसे ही एग्ज़ाम कंप्लीट हुए, एग्ज़ाम कंप्लीट होने के बाद हमें वेट होता है कि हमारी जो आंसर की है वो जल्द से जल्द आ जाए। तो आंसर की की बात करें तो बताया जा रहा है कि चौदह मार्च शाम तक जारी हो जाएगी आपकी आंसर की। जो थर्ड ग्रेड टीचर भर्ती है उसके आंसर की जो है चौदह मार्च तक आपके आंसर की जारी हो जाएगी। यानी कि आंसर की जारी करने के लिए बोर्ड ने केवल पंद्रह दिन लिए हैं। अपडेट के अकॉर्डिंग तो यही है कि चौदह मार्च को ही आपकी आंसर की आ जाएगी। उसके बाद अठारह मार्च तक आपत्तियां मांगी जाएगी। हंड्रेड रुपीज पर शुल्क लगेगा आपका। एक क्वेश्चन की आपत्ति अगर आप जो है दर्ज कराएंगे, जितने भी आपत्तियां आप दर्ज कराएंगे, आपत्तियां आपको ऑनलाइन दर्ज करानी है, उसके लिए आपको हंड्रेड रुपीज चार्ज लगेगा। अब बात करते हैं रिजल्ट की कि आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो रिजल्ट की डेट भी बताई गई है, टेंटेटिव डेट है आठ अप्रैल। कहा जा रहा है कि आठ अप्रैल तक आपके थर्ड ग्रेड का जो रिजल्ट जो कि आ जाएगा। एक बात और बता दूं, दो गुना अभ्यर्थियों को इसके अंदर पास किया जाएगा, पांच गुना नहीं होगा, क्योंकि पहले ही ऑलरेडी फिल्टर हो चुका है। इसमें से केवल दो गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा। किसके लिए? डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। जैसे ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा और उसके बाद जल्द से जल्द आपकी ज्वाइनिंग इसके अंदर दे दी जाएगी। ये सरकार का जो लास्ट ईयर है, इस लास्ट ईयर से पहले आपको थर्ड ग्रेड की जो ज्वाइनिंग है वो मिल जाएगी। ये इंपॉर्टेंट बात है कि ज्वाइनिंग कब तक मिलेगी। चौदह मार्च तक आपका आएगा आंसर की। उसके बाद जो है आपका एट्थ अप्रैल तक टेंटेटिव डेट आई है, जो मैं आपको बता रहा हूं। आगे अगर कोई और अपडेट आएगा तो वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आठ अप्रैल तक आपकी रिजल्ट जारी होने की संभावना है। दो गुना अभ्यर्थी पास होंगे जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। तो ये आज का अपडेट था दोस्तों। Thank you, have a nice day, bye bye.